एपिसोड की स्टार्टिंग में टीचर वांग कहते हैं कि तुम सभी ही क्लासमेट्स हो तो ध्यान रहे जहाँ पे तुम्हें लगे कि रुक जाना चाहिए तो वहीं पे रुक जाना और तुम लोग किसी और तरीके से अपने अपोनेंट को हरा नहीं सकते हो। और वांगडोंग कहता है कि युहा, मुझे तुम पे पूरा भरोसा है। जिसके बाद मिस्टर वांग इन दोनों के बीच की बैटल को शुरू कर देते हैं और वांगडोंग कहता है कि चलो भी तुम्हें जीतना ही होगा। और जैसे ही वुफेंग इस तरफ़ स्पिरिट पावर को यूज़ करती है तो इसके आसपास आग की लपटें उठने लगती हैं और वुफेंग कहती है कि तुम्हारे स्पिरिचुअल सी के खिलाफ डिफेंड करने के लिए अपनी पूरी स्पिरिट पावर को यूज़ करूँगी और इसके लिए हम क्लोज कॉम्बैट में लड़ेंगे और मैं भी देखना चाहूँगी कि तुम किस तरीके की नई ट्रिक्स को खेल सकते हो। और इस तरफ़ युवा अपनी आँखों को बंद कर शांति से खड़ा होता है और तभी वुफेंग काफ़ी तेज़ी से इसके पास आके इसके ऊपर अटैक करने लगती है, लेकिन लास्ट मोमेंट पे युहा इसके पंच को डॉज कर लेता है और युहा को इसके मूवमेंट्स को पकड़ता देख ये भी हैरान होती है और इसको भी समझ में आ जाता है कि युहा इसके वीक पॉइंट्स को सही सही देख पा रहा है और इसका वीक पॉइंट इसकी तशरीफ़ होती है, जिस पर यह एक काफ़ी तगड़ी लात मारता है, जिस वजह से वुफेंग नीचे गिर जाती है और उसे काफ़ी ज़्यादा शर्म आने लगती है और ये कहती है कि ये तो काफ़ी ज़्यादा एम्बेरेसिंग है और इस कबाड़ी को अब मैं किसी भी हालत में नहीं छोड़ूँगी, जिसके बाद ये अपनी फायर के साथ एक काफ़ी तगड़ी किक मारने लगती है युहाओ को, लेकिन युहाओ इसकी इस वाली किक को भी बड़े ही आसानी से डॉज कर लेता है और तुरंत ही इसके पीछे आके इसके ऊपर मिस्टीरियस जेड हैंड से अटैक कर देता है और जैसे युहा का यह अटैक वुफेंग की बैक पे लगता है तो इसे थोड़े बहुत बिजली जैसे झटके लगते हैं, जिसके बाद ये दूर जा गिरती है और वुफेंग को बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा होता है कि उसके साथ यहाँ पे क्या हो रहा है। और यहाँ की ऑडियंस इन दोनों की बैटल का काफ़ी लुत्फ उठा रही होती है और एक बंदा कहता है कि ये असल में एक क्लोज कॉम्बैट टेक्निक को यूज़ कर रहा है और काफ़ी सारे लोग युहा का उत्साह बढ़ाने लगते हैं और काफ़ी सारे जनों को तो अब भी विश्वास नहीं हो रहा होता है युहा को ऐसे लड़ता देख। और इस तरफ़ वुफेंग को युहा के ऊपर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है और ये कहती है कि युहाओ, मैं तुम्हें पक्का मार दूँगी। और इतना कहते ही वुफेंग एक काफ़ी पावरफुल और खतरनाक क्लो से युहाओ के ऊपर अटैक कर देती है और वुफेंग को ऐसा खतरनाक अटैक युहाओ के ऊपर करता देख टीचर वांग और वांगडोंग ये दोनों ही काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हैं। इस तरफ़ हम देखते हैं कि युहाओ तभी सोल असोल्ट से अटैक कर देता है, जिस वजह से वुफेंग का क्लो युहाओ के लग पाता उससे पहले ही इसे काफ़ी तगड़ा झटका लगता है और इसे काफ़ी ज़्यादा दर्द भी हो रहा होता है। लेकिन तब भी ये युहा को एक काफ़ी ज़्यादा ज़ोर से धक्का मारती है, जिस वजह से युहा के मुँह से खून भी निकल आता है और ये उड़ के काफ़ी दूर जाके गिरता है और वुफेंग के सिर में वाकई में काफ़ी ज़्यादा ज़ोर से दर्द हो रहा होता है, जिस वजह से यहाँ तक कि उसके आँख मुँह में से भी खून निकल के आने लगता है। और वुफेंग कहती है कि मुझे काफ़ी ज़्यादा अजीब सा लग रहा है, जैसे कि मेरा सिर दर्द से फटने वाला हो। और तभी कोई कहता है कि हमें विनर मिल गया है, क्योंकि वुफेंग की जो स्ट्राइक थी वो काफ़ी खतरनाक थी। और इस तरफ़ वुफेंग भी खड़ी हो गई होती है और ये चिल्लाते हुए कहती है कि यूहाओ, तुम बस देखते जाओ कि मैं कैसे तुम्हारा जीना मुश्किल करती हूँ क्लास वन के अंदर, और मैं तब तक नहीं रुकूँगी जब तक कि तुम शेरेक अकेडमी से बाहर नहीं हो जाते हो।
और तभी युहा उठते हुए कहता है कि रुको, मैं अभी तक हारा नहीं हूँ। और युहा मनी मन खुद से कह रहा होता है कि आखिर तुम मुझे क्यों ऐसे ट्रीट कर रही हो और तुम मुझे उस नजर से क्यों देख रही थी और मैंने ऐसा भी क्या गलत कर दिया और क्यों तुमने मुझे हर्ट किया। और युहा अब इसे मारने के लिए खड़ा हो जाता है और तभी युहा के अंदर से अचानक से एक आवाज आती है और वो कहती है कि नफरत तुम्हें अंधा बना देगी। और तभी अचानक से युहा की आईज का कलर पूरी तरीके से चेंज हो जाता है और इसका कलर ब्लू से ग्रे में बदल जाता है और युहा की आंख का रंग बदलता देख मिस्टर वांग को ये स्पिरिट म्यूटेशन लगता है। और इस तरफ हम स्काई ड्रीम के चारों तरफ तंत्र मंत्र टाइप कुछ लिखे हुए देखते हैं और स्काई ड्रीम इस वजह से चिल्लाते हुए कहता है कि युहा यहाँ पे कुछ तो गलत हो रहा है। और स्काई ड्रीम जिससे मदद मांग रहा होता है वो खुद भी यहाँ पे फंसा हुआ होता है। इसका मतलब कि युहा की कॉन्शियसनेस भी यहाँ पे आ गई होती है और युहा को भी बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा होता है कि यहाँ पे क्या हो रहा है। और ये हैरान होते हुए कहता है कि आखिर मैं क्यों अचानक से स्पिरिचुअल सी के अंदर लौट आया। और स्काई ड्रीम गुस्से से लाल पीला होते हुए कहता है कि युहा तुम्हारी बॉडी को उस छोटी सी ग्रे बॉल ने फोर्सफुली ले लिया है। और फिर युहा पूछता है कि स्काई ड्रीम वो ग्रे चीज क्या है। और स्काई ड्रीम कहता है कि चिंता मत करो, पता लगाने के लिए मेरे पास एक तरीका है। और तभी स्काई ड्रीम इसके ऊपर अटैक कर देता है और कहता है कि इविल स्पिरिट यहाँ से चली जाओ। और तभी अचानक से एक आवाज आती है और वो कहती है कि लिटिल वॉर्म अपनी सांसों को बचा के रखो। और इस बंदे ने जो स्काई ड्रीम को लिटिल वॉर्म कहा था इस वजह से इसे गुस्सा आने लगता है। और इस आवाज को सुन यह मन में कहता है कि ये अट्रैक्टिव वॉइस एक बूढ़े आदमी जैसी लग रही है और क्या ये असल में उस लिटिल ग्रे बॉल में से आ रही है। और ये ओल्ड मैन कहता है कि यंग मैन इस चीज को काफी केयरफुली ऑब्जर्व करना और स्पिरिचुअल पावर को इस तरीके से यूज करना चाहिए जैसे कि मैं करने वाला हूँ। और इस तरफ वूफेंग को काफी ज्यादा डर लगने लगा था और ये कहती है कि आखिर यहाँ पे ये क्या हो रहा है, मैं जरा सा भी मूव नहीं कर पा रही हूँ। और वूफेंग को युहा के ऊपर एक काफी ज्यादा इविल सी चीज दिख रही होती है जिसे देख के ये काफी ज्यादा डर गई होती है और कहती है कि क्या यही मौत है, क्या मैं यहाँ पे मरने वाली हूँ। और तभी युहा के फेस के आगे एक ग्रे बॉल सी फॉर्म होने लगती है जिसे देख के युहा कहता है कि ये तो मेरी स्पिरिट पावर और स्पिरिचुअल पावर है और क्या ये इसके द्वारा यूज किए जाने की वजह से इतना ज्यादा शक्तिशाली हो गई है। और इस तरफ स्काई ड्रीम के तगड़े वाले पसीने छूट रखे होते हैं और ये कहता है कि ये बूढ़ा आदमी तो काफी ज्यादा घिनौना है। और युहा मन में कहता है कि इसने तो मेरे स्पिरिचुअल असोल्ट को एक पतले से धागे में बदल दिया है। और हम देखते हैं कि ये पतला सा धागा धीरे धीरे करके वूफेंग की तरफ बढ़ रहा होता है और जैसे ये पतला सा धागा वूफेंग के टच होता है तो इसे काफी तगड़ा झटका लगता है और इसे वाकई में काफी ज्यादा दर्द हो रहा था जिस वजह से ये दर्द के मारे काफी जोर से चिल्लाने लगती है और ये दर्द के मारे चिल्लाते हुए बेहोश होकर नीचे गिर जाती है। और युहा यहाँ पे अब भी खड़ा हुआ होता है और तभी मिस्टर वांग अनाउंस करते हैं कि युहा ने इस बैटल को जीत लिया है। और फिर मिस्टर वांग वूफेंग को देखते हुए कहते हैं कि लकीली ये बस कोमा में ही गई है, लेकिन युहा ने ऐसा कैसे किया।
और सच में इसके पास स्पिरिट की सेकंड अवेकनिंग है और पक्का यही बात होगी, नहीं तो जो अभी हुआ है उसे हम कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। और इसने ये जो अभी किया ये वाकई में अनबिलीवेबल है और मुझे इस बारे में जुआन को बताना ही होगा। और तभी वांगडोंग काफी खुश होते हुए इसके पास आके कहता है कि युहाओ तुम तो काफी ज्यादा औसम हो। और जैसे ही युहाओ कहता है कि मैं जीत गया, और इतना कहते ही युहाओ नीचे गिरने लगता है और इसके मुंह में से भी खून निकलने लगता है। और वांगडोंग इसे संभालते हुए कहता है कि पक्का इसकी आंत हर्ट हुई है। और जियाओ जियाओ जल्द से जल्द इसे हॉस्पिटल ले चलने के लिए कहती है। और इसी के साथ फ्रेंड्स एपिसोड भी हमारा यहीं पे खत्म होता है। अगर आप लोगों को वीडियो जरा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you.